Hello everyone, welcome to Abi tutorials. आज oneplus ने अपना नया फ़ोन OnePlus Nord को लॉन्च कर दिया है। तो आइए आज हम लोग इस वीडियो में देखते हैं इस OnePlus Nord की फीचर्स एंड स्पेसिफिकेशंस क्या क्या है। तो आइए सबसे पहले हम लोग oneplus का डायमेंशन के बारे में बात कर लेते हैं। तो oneplus की जो हाइट है यहाँ पर वो 158 mm की है, विड्थ 73 mm की है, थिकनेस 8.2 mm की है और oneplus का जो नॉर्ड का जो वजन है, जो वेट है वो 184 ग्राम्स का है। आप अपने स्क्रीन में देख सकते हैं कि मैंने सारे जो oneplus के जो बटन्स हैं, जो फीचर्स हैं, जो इनपुट आउटपुट पोर्ट्स हैं, इन सबको मैंने मार्क आउट किया है एरो से। तो सबसे पहले मैं हम लोग oneplus की जो बैक स्लाइड है, बैक एरिया है, बैक साइड की हम थोड़े फीचर्स को देख लेते हैं क्या क्या है। सबसे पहले आप oneplus के जब आप पीछे में देखेंगे तो आपको कैमरे के सामने डुअल एलईडी फ्लैश आपको मिलेगा। प्लस oneplus में दो माइक्रोफोन है, एक ऊपर है जिसे हम लोग टॉप माइक्रोफोन करके मैंने यहाँ मार्कआउट किया है, और इस फ़ोन के बॉटम में भी एक माइक्रोफोन है। वहीं पर फिर आप oneplus को अगर सामने से देखेंगे तो ऊपर में आपको टॉप रिसीवर मिलेगा। साइड में, राइट हैंड साइड में सबसे ऊपर आपका अलर्ट स्लाइडर आपका बटन आपको मिलेगा। उसी के नीचे आपको पावर बटन मिलेगा या स्लीप बटन मिलेगा, जो पावर एंड स्लीप दोनों के लिए काम करता है। फिर अगर आप देखेंगे मैंने येलो मार्क करके स्क्रीन के बीच में, वो एक्चुअली फिंगरप्रिंट सेंसर एरिया है। OnePlus Nord में जो फिंगरप्रिंट सेंसर जो होता है वो डिस्प्ले के अंदर है। उसके बाद अगर आप फ़ोन के और नीचे आ जाएंगे तो आपको बॉटम में राइट हैंड साइड स्पीकर देखने को मिलेगा और फ़ोन के जस्ट मिडल में आपको नीचे यूएसबी टाइप सी पोर्ट आपको मिलेगा। तो डायमेंशन एंड मेनली फंक्शंस की अगर बात करें, इनपुट आउटपुट एरिया की बात करें तो प्लस OnePlus Nord में इतना ही कुछ आपको एज एन आउटपुट में, एज एन एक्सटर्नल एरिया में आपको देखने को मिलेगा। अब यहाँ अगर हम लोग oneplus के डिस्प्ले की बात करें तो oneplus यहाँ पर 6.4 इंचेस का आपको आएगा। इसकी स्क्रीन साइज आपको 6.4 इंचेस है। रेजोल्यूशन जो है वो 2400 इंटू वन ज़ीरो एट ज़ीरो पी का रेजोल्यूशन आपको देखने को मिलेगा। स्क्रीन की ब्राइटनेस आपको 408 पीपीआई मिलेगी। एस्पेक्ट रेशियो ट्वेंटी टू नाइन का मिलेगा। इसमें जो रिफ्रेश रेट है वो 90 हर्ट्ज़ का। इसका मतलब कि जब आप फ़ोन को जब इस्तेमाल करेंगे तो आपको स्क्रीन काफ़ी स्मूथ, आपको इसमें काफ़ी स्मूथ एंड काफ़ी फ्लूइड, काफ़ी आसान आपको ऑपरेट करने में फील होगा। यहाँ पर वही जो डिस्प्ले है वो एमोलेड डिस्प्ले है, इसमें फ्लूइड एमोलेड कहा गया है। प्लस इस स्क्रीन को बचाने के लिए इसमें कोरिना का, कॉर्निंग का गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन आपको इसमें मिलेगा। OnePlus Nord की अगर डिस्प्ले फीचर्स की बात किया जाए तो सबसे पहले फीचर जो है इसका वो वीडियो एनहांसर फीचर है। तो अगर आप वीडियो, अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन में, smartphone में अगर वीडियो देखते हैं तो वो उस वीडियो को एनहांस करने में मदद करेगा, ये एक फ़ीचर है। दूसरा फीचर इसमें रीडिंग मोड का है। तो अगर आप स्मार्ट smartphone में ज़्यादा पढ़ पढ़ना या डॉक्यूमेंट्स ज़्यादा पढ़ते हैं या फिर बुक्स पढ़ते हैं, ई बुक्स पढ़ते हैं, तो उसके लिए ये फीचर सबसे बेस्ट है, क्योंकि ये आपको उसमें एक पेपर इफेक्ट लाने में का एक फीलिंग आपको देगा कि जैसे आप एक नॉर्मल बुक या पेपर को आप पढ़ते हैं, उस हिसाब से ब्राइटनेस को ये एडजस्ट करता है। उसके बाद एक नाइट मोड है तो अगर आप मान लीजिए आप फ़ोन को ज़्यादा रात में या डिम या डार्क में ज़्यादा यूज़ करते हैं तो इस फीचर से आपको बहुत ही हेल्प मिलेगा। ये क्या करती है कि मैक्सिमम ब्राइटनेस को कट आउट कर देती है, जो आपको ज़्यादा आँख में स्ट्रेन भी नहीं पड़ेगा और आप अपने रात में अगर आप इस फ़ोन को यूज़ करते भी हैं तो आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। OnePlus Nord की अगर परफॉर्मेंस की बात करें तो OnePlus Nord का जो अपना ही एक ऑपरेटिंग सिस्टम है ऑक्सीजन ओएस जो यहाँ एंड्रॉयड 10 पे बेस्ड है। इस फ़ोन में जो सीपीयू है, वो क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन 765G है, जो 5G को सपोर्ट करता है तो जिसके कारण ये smartphone भी आने वाले समय में जो 5G आएगी, उसको ये कम्प्लीटली सपोर्ट करेगी। और OnePlus Nord में जो ग्राफिक्स जो आपको मिलेगा, वो एड्रीनो 620 का मिलेगा। प्लस इसमें रैम और स्टोरेज जो है वो अलग अलग वेरिएंट में है। तो अगर आप सिक्स जी बी का, अगर OnePlus Nord का अगर आप सिक्स जी बी का वेरिएंट लेते हैं, सिक्स जी बी रैम वाला फ़ोन लेते हैं तो आपको उसमें सिक्स फोर जी बी का स्टोरेज मिलेगा, इंटरनल स्टोरेज। अगर आप एट जी बी का वेरिएंट लेंगे तो वन ट्वेंटी एट जी बी का स्टोरेज मिलेगा। अगर ट्वेल्व जी बी रैम वाला अगर आप वेरिएंट लेंगे तो उसमें आपको to fifty six G B का आपको इंटरनल स्टोरेज मिलेगा, जो यहाँ पर U F S two point one है। अगर इसके बैटरी की बात करें तो four thousand one one five milli ampere battery है। प्लस इसके साथ जो आपको चार्जर मिलेगा वो थर्टी वाट का फास्ट चार्जिंग होगा, जिसे यहाँ पर रैप चार्जर कहा गया है। OnePlus Nord के कैमरा की बात करें तो ये पीछे में क्वाड कैमरा है और आगे डुअल कैमरा है। तो पीछे के अगर मेन कैमरा की बात करें तो वो सोनी का I M X five eighty six का सेंसर है उसमें, प्लस वो फोर्टी एट मेगा पिक्सल का है और इसमें optical image stabilization and electronic image stabilization दोनों इमेज स्टेबलाइजेशन उस मेन कैमरा में मौजूद है। तो इसका मतलब है कि अगर आप फ़ोटो लेते हैं तो फ़ोटो में जो इमेज स्टेबलाइजेशन जो होगी वो आपको बहुत ही अच्छी, बहुत ही परफेक्ट देखने को मिलेगी। इसके बाद इसकी दूसरी कैमरा की अगर बात कर ले तो वो यहाँ पर अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा है जो 8 मेगापिक्सल का है। ये स्पेशली अल्ट्रा वाइड फ़ोटो अगर आप बहुत ही ज़्यादा एक वाइड एंगल फ़ोटो अगर आप लेना चाहते हैं तो उसके लिए कैमरा बेस्ट है, क्योंकि इसका फील्ड ऑफ व्यू 119 डिग्री मतलब इतने बड़े एरिया को ये कैप्चर करेगा। तीसरी कैमरा की अगर हम लोग बात करें तो डेप्थ कैमरा है जिसका मेगापिक्सल 5 है, 5 मेगापिक्सल का वही कैमरा है। प्लस अगर आप अगर फोटो में अगर आप डेप्थनेस कैप्चर करने के लिए इस कैमरा को यहाँ पर यूज़ किया जा सकता है। फिफ्थ कैमरा जो है वो मैक्रो कैमरा है। अगर आप मैक्रो फ़ोटोज़ लेने के शौकीन हैं, अगर आप चीज़ों को बहुत नज़दीक से लेना चाहते हैं, मैक्रो फ़ोटो लेना चाहते हैं, तो उसके लिए यहाँ पर मैक्रो कैमरा दिया गया है जो 2 मेगापिक्सल का है। तो इस तरह यहाँ पर इस OnePlus Nord के पीछे में चार कैमरा जो है जो अलग-अलग फंक्शन के हैं और अलग-अलग चीज़ों के लिए स्पेशली यहाँ पर कंबाइन करके यहाँ यूज़ किया जाता है। अगर हम लोग OnePlus Nord की रियर कैमरा की वीडियो कॉन्फ़िगरेशन की बात करेंगे तो रियर कैमरा की वीडियो कॉन्फ़िगरेशन में आप 1080p में that is full HD में आप वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हैं एट 30 फ्रेम या 50 60 फ्रेम पर सेकंड में। वहीं अगर आप 4K में अगर वीडियो को रिकॉर्ड करते हैं तो आप सिर्फ 30 फ्रेम पर सेकंड में रिकॉर्ड कर सकते हैं।
अगर आप रियर कैमरा से अगर आप स्लो मोशन वीडियो रिकॉर्ड करना चाहते हैं, सुपर स्लो मोशन वीडियो, तो वो भी आप फुल एचडी में रिकॉर्ड कर सकते हैं, वो भी 240 फ्रेम पर सेकंड में। या अगर आप टाइम लैप्स वीडियो अगर रिकॉर्ड करते हैं, बहुत लंबे समय का वीडियो जो होता है, तो उसको आप फुल एचडी में 30 फ्रेम पर सेकंड में कर सकते हैं। और इसी टाइम लैप्स को अगर आप 4K में रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो आप सिर्फ 30 फ्रेम पर सेकंड में कर सकते हैं, मतलब दोनों में आप 30 फ्रेम पर सेकंड। इसमें वीडियो एडिटिंग का फीचर भी ऑलरेडी है। रियर कैमरा से अगर आप वीडियो शूट करते हैं तो आप उसी समय वीडियो को एडिट भी कर सकते हैं। इसी रियर कैमरा की अगर हम लोग वीडियो फीचर्स की बात करें तो इसमें cine aspect ratio video recording है। अगर आप सिनेमैटिक तरीके से कोई वीडियो रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। आप S D R high dynamic range में वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं या शॉर्ट्स ले सकते हैं। नाइट स्केप है, अगर आप नाइट शूटिंग करने में ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं तो इसके लिए ये कैमरा बेस्ट है। सुपर माइक्रो है, पोर्ट्रेट मोड है, प्रो मोड है प्रोफेशनल्स के लिए। अगर आप फुल्ली कंट्रोल चाहते हैं कैमरा में तो प्रो मोड है, पैनोरमा मोड है। अगर आप one eighty three sixty degree full photo को अगर आप एक स्लाइड में लाना चाहते हैं, ए आई सीन डिटेक्शन है, रॉ इमेज है। अगर ये स्पेशली बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि अगर आप मान लीजिए कुछ फ़ोटो आप लेना चाहते हैं और उस फोटो में आप कंप्लीट कंट्रोल चाहते हैं, मतलब आप उस फोटो को आप फुल्ली एडिट करना चाहते हैं, आ, तो आपको ये रॉ इमेज फॉर्मेट जो है, जो इस फीचर में मौजूद है, वो बहुत ही आपको काम आएगा। प्लस फिल्टर्स हैं एंड क्विक शेयर है कि अगर आप क्विकली अगर आप वीडियो को रिकॉर्ड करके शेयर करना चाहते हैं तो वो फीचर भी इसमें मौजूद है। OnePlus Nord के अगर फ्रंट कैमरा की बात करें तो ये वेल ये डुअल कैमरा है, दोनों वाइड एंगल है, एक वाइड एंगल है और एक सुपर वाइड एंगल है। तो जो वाइड एंगल है उसमें सोनी का सेंसर लगाया हुआ है I M S six one six, जैसे आप डिस्प्ले में देख सकते हैं फोटो में। ये 32 मेगापिक्सल का है, ऑटो फोकस्ड फिक्स्ड फोकस है इसमें, और आपको इसमें जो अपर्चर जो है वो 2.45 का। इस फ़ोन में जो है इलेक्ट्रॉनिक स्टेबलाइजेशन है, जिसके कारण आपको फ़ोटो में एक सॉफ्टवेयर का आपको स्टेबलाइजेशन देखने को मिलेगा। देखिए OnePlus Nord में इलेक्ट्रॉनिक स्टेबलाइजेशन है, जिसके कारण जो उस इमेज में जो स्टेबलाइजेशन आएगा वो सॉफ्टवेयर के जरिए होगा, ना कि हार्डवेयर स्टेबलाइजेशन। अगर OnePlus Nord के अगर हम लोग सेकंड कैमरा को देखें तो अल्ट्रा वाइड कैमरा है, जिसका एक मेगापिक्सल का है और उसका फील्ड ऑफ व्यू 105 डिग्री है। कहने का मतलब है ये उतने बड़े एरिया को कैप्चर कर सकता है। ये कैमरा सबसे अच्छा है सेल्फीज़ के लिए। अगर आप फ्रेंड फैमिलीज़ को अपने फ़ोटो में कैप्चर करना चाहते हैं, कंप्लीट लोगों को, बहुत सारे लोग हैं, जब आप सेल्फी लेते हैं तो आप चाहते हैं कि सारे लोग सेल्फी में आए, तो ये कैमरा उस वहाँ पर काम आएगा। ये ज़्यादा से ज़्यादा एरिया को कैप्चर करने में केपेबल है। अगर हम लोग फ्रंट कैमरा के वीडियो कॉन्फ़िगरेशन की बात करें तो आप इसे फोर के वीडियो वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हैं thirty frame and sixty frame per second में। आप फुल एच डी में वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हैं thirty frame and sixty frame per second में, और आप टाइम लैप्स वीडियो भी बना सकते हैं अपने फ्रंट कैमरा से। अगर हम फ्रंट कैमरा के वीडियो फीचर्स की बात करें तो इसमें मोस्टली फीचर्स जो कैमरा से रिलेटेड है, जैसे अल्ट्रा वाइड सेल्फी। अगर आप ऑफकोर्स अगर आप सेल्फी लेना चाहते हो तो अल्ट्रा वाइड सेल्फी आप ले सकते हैं। बहुत सारे फिल्टर्स हैं जो मोस्ट प्रॉब्ली लोग कैमरा के कैमरा में या कैमरा सॉफ्टवेयर में यूज़ करते हैं। फेस रीटचिंग है, स्क्रीन फ्लैश है, फेस अनलॉक है। Yes excellent, this is a great feature. अगर आप अपने फ़ोन को अगर आप अनलॉक करना चाहते हैं विदाउट फिंगरप्रिंट तो आप फेस अनलॉक फीचर भी यहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर हम कनेक्टिविटी की बात करें तो ऑफकोर्स ये OnePlus Nord जो है ये फाइव जी सपोर्ट करता है, जो जो एक फीचर technology है।
प्लस ये at present four G and four G three G भी सपोर्ट करता है। इसमें G C M A W C D M A ये सारे सपोर्ट इसमें मौजूद हैं। तो मोस्ट प्रॉब्लली ये आप देखिएगा तो एक फ्यूचर रेडी फ़ोन है। आने वाले समय में जो फाइव जी आने वाली है, वो उसका भी कंप्लीट सपोर्ट आपको इस फ़ोन में मिलेगा। अगर हम लोग कनेक्टिविटी की बात करें तो OnePlus Nord में वाईफाई जो है वो 2.4 और 5 गीगाहर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी को सपोर्ट करता है। ब्लूटूथ है जो 5.1 को सपोर्ट करता है। एन एफ सी इनेबल्ड है एंड जी पी एस है जो डुअल बैंड जी पी एस है। डुअल बैंड जी पी एस का सबसे बड़ा फ़ायदा यही है कि ये आपकी जो पोजीशन की जो एक्यूरेसी है वो इससे काफ़ी परफेक्ट हो जाती है, काफ़ी बेहतर हो जाती है। अगर हम लोग सेंसर्स की बात करें तो इसमें आपको फिंगरप्रिंट सेंसर जो है वो डिस्प्ले के अंदर ही मिलता है। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है, एक्सेलेरोमीटर है, इलेक्ट्रॉनिक कंपास है जो आपको जीपीएस में काफ़ी मदद करेगा, स्पेशली मैप को रोटेट करने में। गायरोस्कोप है, एम्बिएंट लाइट सेंसर है, प्रॉक्सिमिटी सेंसर है एंड सेंसर कोर है। मतलब काफ़ी सारे सेंसर्स आपको इस फ़ोन में आपको मिल रहे हैं। OnePlus Nord में अगर मल्टीमीडिया सपोर्ट की बात करें तो ये सारे ऑडियो वीडियो फॉर्मेट्स को सपोर्ट करता है, सारे इमेजेस फॉर्मेट को सपोर्ट करता है। आप स्क्रीन में देख ही सकते हैं कि अगर ऑडियो फॉर्मेट की बात करें तो ये M P three, FLAC, wave, A C, W M A ये सारे फॉर्मेट्स को सपोर्ट कर रहा है। रिकॉर्डिंग में भी अगर आप वीडियो ऑडियो को रिकॉर्ड करते हैं तो ये आपको दो फॉर्मेट में रिकॉर्ड करेगा, एक है W A V and A A C. W A V is excellent अगर आप रिकॉर्डिंग को अगर आप एडिट करना चाहते हैं उस बेसिस में। वीडियो फॉर्मेट सपोर्ट की बात करें देन अगेन ये सारे वीडियो फॉर्मेट सपोर्ट कर रहा है, सब परफेक्ट जो सबसे ज़्यादा यूज्ड अप यूज फॉर्मेट्स है ओवर द इंटरनेट, ये सारे फॉर्मेट्स को यहाँ पर मैंशनड है। And specially one of the famous is M K V, M K V format को सपोर्ट कर रहा है, M four, M P four, M O V, three G P, F L V. और अगर आप वीडियो को रिकॉर्ड करते हैं तो रिकॉर्डिंग के समय वीडियो जो है सिर्फ और सिर्फ एम पी फोर फॉर्मेट में ही आपको मिलेगा। वहीं पर अगर इमेज सपोर्ट की बात की जाए तो ये अगेन सारे इमेज के फॉर्मेट को सपोर्ट करता है। लेकिन अगर आप फ़ोटो क्लिक करते हैं तो फ़ोटो आपको जेपेग या फिर डी एन जी फॉर्मेट में ही आउटपुट जो है, अगर फ़ोटो को आउटपुट की बात करें तो वो जेपेग एंड डीएनजी फॉर्मेट में ही आपको सपोर्ट यहाँ मिलेगा। अगर हम पोर्ट्स की बात करें, कनेक्टिविटी पोर्ट्स के सपोर्ट की बात करें तो इसमें आपको देखिए यहाँ पर स्पेशली आपको ये बात समझना होगा कि ये जो डिवाइस है या नॉर्मली कोई भी जो एंड्रॉयड डिवाइसेस होती हैं वो सब U S B two point O को सपोर्ट करती ही है। तो इसमें आपको एक केबल मिलेगा जो टाइप सी टू यूएसबी होगा, तो ऑफकोर्स उसमें आपको U S B two point O को सपोर्ट मिलेगा ही। प्लस इस फ़ोन में आपको ईयरफोन जैक नहीं मिलेगा, तो ईयरफोन जैक के बदले इन्होंने क्या किया है कि आपको यहाँ पर अलग से U S B type C to earphone jack का एक केबल लेना पड़ेगा और इस केबल के जरिए आप अपने हेडफोन को कनेक्ट कर सकते हैं। याद रखिएगा इस फ़ोन में आपको जो ईयरफोन जैक होता है, हेडफोन जैक केबल का जो कनेक्टिविटी होता है वो नहीं है। आपको यहाँ पे टाइप सी टू ईयरफोन का केबल का यहाँ पर एक कॉर्ड आपको लेना पड़ेगा या कनेक्टिविटी डिवाइस आपको लेना पड़ेगा छोटा से, जिसको आप कनेक्ट करके यूज़ कर सकते हैं। इसमें आपको डुअल नैनो सिम का स्लॉट है, तो आप इसमें डुअल सिम या दो सिम भी चला सकते हैं। अगर हम बॉक्स की बात करें कि OnePlus Nord आप जब खरीदेंगे तो उसके बॉक्स में आपको क्या-क्या मिलेगा, तो सबसे पहले तो आपको ऑफकोर्स OnePlus Nord वो smartphone डिवाइस आपको मिलेगा। उस smartphone में ऑलरेडी स्क्रीन प्रोटेक्टर लगा हुआ रहेगा, तो आपको अलग से स्क्रीन प्रोटेक्टर लगाने की ज़रूरत नहीं है। वो स्क्रीन प्रोटेक्टर उसमें प्री अप्लाइड है, मतलब ऑलरेडी लग, वो लग के आएगा। इसके साथ आपको उसका चार्जर मिलेगा जो थर्टी वॉट का चार्जर है, रैप चार्जर। इसके पास इसके साथ आपको टाइप सी का केबल मिलेगा जो U S B two point O को सपोर्ट करता है। तो याद रखिएगा ये type C to U S B two point O cable है और आप इसी केबल से आप चार्ज भी कर सकते हैं और इसी केबल से आप कंप्यूटर से कनेक्ट भी कर सकते हैं। फिर इसके साथ इसके बाद आपको क्विक स्टार्ट गाइड मिलेगा ताकि आप इनिशियली आप सीख सकें कि फ़ोन को यूज़ कैसे करना है। वेलकम लेटर होगा, सेफ्टी information, वारंटी कार्ड होगा, ब्रांड स्टिकर होगा, एक फ़ोन केस मिलेगा, प्रोटेक्टिव केस इस फ़ोन को प्रोटेक्ट करने के लिए, सिम इजेक्टर मिलेगा, एक सास and value and plastic recycling card मिलेगा अगर आप इस फ़ोन को अगर आपका आने समय में कभी रिसाइकिल करना चाहते हैं। उसके बाद आपको red cable club membership card मिलेगा। ये एक तरह का क्या है कि ऑनलाइन बैकअप फीचर है जिसमें आपको फिफ्टी जी बी का आई थिंक स्टोरेज आपको मिल रहा है। मुझे इसके बारे में कंप्लीट information नहीं है, लेकिन ये जो है एक मेंबरशिप कार्ड है, इसका मतलब ये ऑनलाइन बैकअप कार्ड है। जैसे अगर जैसे हम लोग गूगल पे में मेनली फिफ्टीन जी बी आपको ऑनलाइन स्टोरेज मिलता है, तो इसमें आपको ज़्यादा स्टोरेज मिलेगा ऑनलाइन बैकअप अपने फ़ोन को, अपने डेटा को करने के लिए। थैंक यू, आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।